तो दोस्तों अगर बात करें HF Deluxe और स्प्लेंडर प्लस में, तो दोनों में क्या अंतर है। दोनों बाइक के सिरों पर 130 mm का ड्रम ब्रेक और 18 इंच का एलो दिया गया है। वहीं आपको बता दें हीरो में पाँच स्टेप एडजस्टेबल रियर सस्पेंस मिलता है, जबकि HF Deluxe की यूनिट में केवल दो स्टेप एडजस्टेबल हैं। और स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक में 9.8 लीटर पेट्रोल और HF Deluxe में 9.6 लीटर का टैंक हो सकता है, यानी ज़्यादा मेजर डिफरेंस तो नहीं है। लेकिन दोस्तों बात करें BS4 और BS6 की, यानी हम बात करें यहाँ पे स्प्लेंडर BS6 और HF Deluxe BS4, तो इसमें क्या डिफरेंस है तो आपको हम यहाँ पर दिखाने की कोशिश करेंगे। तो स्प्लेंडर BS6 और HF Deluxe BS4 में काफ़ी अंतर है। इसके इंजन में, इसकी डिज़ाइन में बहुत सारे डिफरेंस हुए हैं। आपको दिखा दें कि यहाँ पर आपको देखिए इंजन नज़र आ रहा है, यहाँ पे फर्स्ट एड है, ये हर बाइक के अंदर मिलता है आपको। किसी भी किसी भी बाइक को आप परचेज करेंगे तो उसके अंदर आपको फर्स्ट एड बॉक्स मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको कुछ टूल किट भी मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लग पाना है और इसके साथ साथ एक स्क्रू ड्राइवर भी है। तो ये आपको HF Deluxe में भी मिलता है, स्प्लेंडर प्लस में भी मिलता है। अदर आप मोटरसाइकिल परचेज करते हैं तो उसके अंदर भी आपको ये मिल जाता है। यहाँ पर पीछे आपको जो कैरियर दिखाई दे रहा है ये आपको HF Deluxe के अंदर नहीं मिलता है, ये केवल आपको स्प्लेंडर प्लस के अंदर ही मिलता है। I3S आपको दिखाई दे रहा है, I3S Splendor plus भी आता है, HF Deluxe भी आता है, उसमें आपको कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा ये जो आपको स्प्लेंडर प्लस में दिखाई दे रहा है ये आपको HF Deluxe के अंदर भी मिलता है, पावर स्टार्ट मिलता है, I3S मिलता है और इसका जो टैंक है वो अलग है, डिफरेंट है। इसके साथ साथ आपको जो मीटर दिखाई दे रहे हैं वो भी अलग है, स्प्लेंडर के अलग हैं, HF Deluxe के अलग दिखाई देते हैं आपको, वो उनका जो बनावट है वो अलग है। यहाँ पर इंजन का बिल्कुल ही बनावट अलग हो गया है। ये आप देख सकते हैं ये स्प्लेंडर प्लस का BS6 का मॉडल है, जो इंजन पूरी तरीके से चेंज हो गया है। इसके अंदर ना तो आपको जो है पेट्रोल का ऑप्शन मिलता है, जो हम ऑफ ऑन करते थे वो नहीं मिलता आपको। साथ साथ इसमें आपको चौक लगाने का ऑप्शन भी नहीं मिलता है, डायरेक्ट स्टार्ट होता है। इसके साथ साथ आपको पावर स्टार्ट के साथ साथ FI programmed किया हुआ BS6 के अंदर मिलता है, जबकि HF Deluxe है उसके अंदर आपको मैनुअली मिलता है। इसके अंदर आपको पेट्रोल को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आप क्या डिफरेंस है। इसके साथ साथ यहाँ पर ये आपको चौक दिखाई दे रहा है, जब भी हम स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट नहीं होती हमारी मोटरसाइकिल, तब हम इस चौक का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन BS6 के अंदर ऐसा नहीं है। BS6 के अंदर इंजन बिल्कुल डिफरेंट है, उसके अंदर आपको चौक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसके अंदर आपको पेट्रोल को ऑन ऑफ करने का ज़रूरत नहीं पड़ता, उसमें वो ऑप्शन नहीं दिया है। तो एक बेटर ऑप्शन उसमें दिया हुआ है BS6 के अंदर, लेकिन BS4 में आपको मैनुअली मिलता है। अब ये बारिश हो गई तो थोड़ी गंदी हो गई है, तो आप माइंड मत करना। उसके अलावा आप देख सकते हैं ये हीरो HF Deluxe का जो है टैंक है, कुछ इस तरीके से टैंक नज़र आता है, जबकि स्प्लेंडर का बिल्कुल ही अलग है। आगे से अगर हम लाइट की बात करें तो स्प्लेंडर का अलग है, HF Deluxe का अलग है। ये हेलोजन लाइट आपको देखने को मिलती है, उसका जो है आपका जो है स्क्वायर में आपको लाइट देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जो कलर का डिफरेंस है तो वो ज़्यादा मैटर नहीं करता है, आप कलर कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। HF Deluxe का ए वाला कलर सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और अगर स्प्लेंडर प्लस की बात करें तो उसमें आपको ग्रे वाला जो कलर है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर मिलता है। इसके अलावा अगर बिल्ड डिज़ाइन की आप बात करें तो मुझे HF Deluxe का जो बिल्ड डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा लगता है, उससे मजबूत लगता है स्प्लेंडर प्लस से। आप यहाँ पे देख सकते हैं HF Deluxe का जो है पेट्रोल टैंक किस तरीके का है, इसका जो लिड है वो किस तरीके का है, गोल तरीके का है। इसके अलावा अगर आप स्प्लेंडर प्लस की बात करें तो इसका देखिए टैंक किस तरीके का है, इसका जो आपका लिड है वो पूरा यहाँ से देखिए अलग आपको दिखाई देता है, पूरा ये इस तरीके से ओपन हो जाता है। यानी इसमें एक काफ़ी डिफरेंस है, जो टैंक में और टैंक के लिड में आपको काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलता है। मीटर में भी काफ़ी डिफरेंस है, इसके साथ साथ जो लाइट है उसमें भी आपको बहुत सारा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो ये थे कुछ अंतर, कुछ difference BS6 Splendor plus का और BS4 HF Deluxe का।
मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर लेना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टेक्नो टिप्स की जानकारी लेकर आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।